ओम नमस्ते जी। नींद को लेकर एक बहुत ज़्यादा चौंकाने वाली चीज़ बताता हूँ, चलो। दुनिया में कुछ ही परसेंट लोग ऐसे हैं जिनको अच्छी क्वालिटी की नींद आती है, जो डीप स्लीप सही नींद ले पाते हैं अच्छे से। बाकी बचे लोग जितने भी है, सबकी नींद लगभग डिस्टर्ब है। अब आपके दिमाग में चल रहा होगा कि मैं तो दस दस घंटे सोता हूँ, मेरे को तो बहुत अच्छी नींद आती है। एक चीज़ समझो अब, ज़्यादा अगर आप सोते हो तो इसका मतलब ये नहीं है कि आपकी नींद अच्छी है। और रात को सही समय पर सोकर आपका सुबह उठने का मन नहीं करता, सुबह उठ भी जाते हो तो दिन में बहुत ज़्यादा नींद आती है, आप एक्टिव नहीं रहते, तो इसका मतलब भी हम अच्छी नींद नहीं कहेंगे। क्या आप जानते हो जो मैंने ऊपर आपको बताया कि दुनिया में कुछ ही परसेंट लोग ऐसे हैं जो सही नींद ले पाते हैं, वो लोग कौन है? वो है योगी, ब्रह्मचारी, साधु संत, योग करने वाले और खिलाड़ी भी। नहीं तो लगभग सब लोगों की नींद डिस्टर्ब है। कारण, पूरा दिन रील्स देखना मोबाइल में, रात को 11 बजे के बाद सोना, मल्टीटास्किंग, मेडिटेशन करना हम भूल गए। आज से लगभग 200-300 साल पहले भारत में हर एक बंदा, छोटे से बड़ा आदमी, आदमी से औरत, हर कोई ध्यान करता था दिन में दो दो बार। इसलिए अंग्रेज भी कहते थे कि सबसे सुखी तो भारतीय ही है। देखो, नींद अच्छी होगी तो दिमाग शांत होगा, पूरा दिन अच्छे से चलेगा, बॉडी एकदम पावरफुल होगी, टेस्टोस्टेरोन एकदम बूस्ट पर रहेगा, एनर्जेटिक होगी आपकी बॉडी, ऊर्जा आपके अंदर रहेगी, दिमाग बहुत ज़्यादा शार्प होगा, पूरा दिन रिलैक्स रहोगे आप, आप पूरा दिन खुश रहोगे। नींद का टॉपिक मैंने इसलिए भी छेड़ा आज क्योंकि भाई आपकी ग्रोथ जो है ना, बॉडी की, दिमाग की, मानसिक ग्रोथ नींद पर बहुत ज़्यादा डिपेंड करती है। ठीक है, फिर बात करते हैं उन तरीकों की जिससे आपकी नींद अच्छी बनेगी। मैं आशा करता हूँ आप ये तरीके जरूर अपनाओगे। सबसे पहले छोटा सा उपाय आपको ये करना है, आप सब हर रोज़ का नियम बना लो, 15 से 20 मिनट नंगे पाँव घास पर घूमना ही घूमना है। जो शहर में रहते हैं आपको पार्क मिल जाएगा और जो गाँव में रहते हैं उनको खेत या ग्राउंड मिल जाएगा। मिट्टी पे, घास पे पैर टच होने चाहिए आपके, इससे आपकी बॉडी को इलेक्ट्रॉन्स मिलेंगे धरती से बहुत सारे, आपकी बॉडी में पॉजिटिविटी आएगी। जितनी ज़्यादा पॉजिटिविटी होगी उतनी उत्तम नींद आएगी आपको। और सबसे बड़ी बात, अगर आप 1 से 2 घंटे काम करने लग गए, नंगे पाँव घूमने लग जाओगे एक एक दो दो घंटा, तो 2 महीने बाद आपकी पीनियल ग्लैंड एक्टिवेट हो जाएगी, छठी इंद्रिय जिसको बोलते हैं। और फिर देखो कितनी पावरफुल नींद आपको आएगी और अगली सुबह आप कितनी ऊर्जा के साथ उठोगे। दूसरा उपाय, बहुत सारे लोग ऐसे हैं जिनका दिमाग डिस्टर्ब है, स्ट्रेस की वजह से नींद नहीं आती। तो भाई आपको क्या करना है, देखो ऐसे बैठ जाओ शाम को समय निकाल कर और अपने कानों को ऐसे अंगुली के साथ, हाथों के साथ बंद करो, फिर खोलो, फिर दोबारा बंद करो, फिर खोलो। पूरा खोलना है कानों को, पूरा बंद करना है, ध्यान रहे। ऐसे गिनकर 60 बार कर लो, तनाव, स्ट्रेस, डिप्रेशन कहाँ जाएगा पता भी नहीं लगेगा। अभी आप ये वीडियो देख रहे हो तो वीडियो खत्म होने के बाद ये करके देखना एक बार, फिर देखना दिमाग कितना शांत हो जाता है करने से, तनाव बिल्कुल खत्म हो जाता है। ईड़ा नाड़ी, यह नाड़ी चंद्रमा से जुड़ी होती है। यह नाड़ी सक्रिय होती है जब, जब हम नींद में, ध्यान में और शांति की गतिविधियों में शामिल होते हैं। सबसे अच्छा है चंद्र नाड़ी को सक्रिय करने, मतलब च-, सक्रिय करके सो जाओ इसको, फिर देखना कितनी अच्छी नींद आएगी और पूरी एनर्जी के साथ उठोगे सुबह।
करना क्या है देखो, दाईं नाक को बंद कर लो, मतलब राइट नोस्ट्रल को बंद करो और लंबा सांस लो बाईं नासिका से। थोड़ी देर तक रोक कर रखो श्वास को और फिर छोड़ो। फिर दोबारा से ऐसे ही करो, बाईं नासिका से श्वास लो, होल्ड करो और छोड़ो। सिर्फ बाईं नाक से सांस लेना और छोड़ना है। ये कर लो साठ बार। ये अभ्यास है चंद्रभेदी प्राणायाम का। रात को सोने से थोड़ी देर पहले कर लो बस इसको, और फिर देखना आप जब सोओगे तो सोने के बाद आप बहुत ज़्यादा डीप स्लीप में चले जाओगे, बहुत मतलब बस फिर सुबह ही आँख खुलेगी। अगला काम आपको करना है, आपका दिमाग ना बिल्कुल रिलैक्स रहना चाहिए पूरा दिन। अब बहुत सारी चीज़ें आपके दिमाग के साथ ऐसी होती है, आप गुस्सा भी करते हो, नेगेटिव भी सोचते हो, ओवर थिंकिंग भी करते हो, तो ये सब करने से दिमाग तो डिस्टर्ब होता ही रहता है। ऐसा भी कुछ करो दिन में कि जिससे दिमाग रिलैक्स हो। जैसे कि सुबह सुबह आप अपने दिमाग को पॉजिटिव और शांत अगर आपने कर दिया तो पूरा दिन ऐसा ही रहेगा, शांत पॉजिटिव। तो सबसे पहले तो शांत करना चालू करो अपने दिमाग को। दिमाग की शांति का नींद के साथ बहुत तगड़ा कनेक्शन है। अगर ये कनेक्शन आपको देखना है तो एक काम करो, सुबह उठो, फ्रेश होकर चटाई बिछाकर बैठ जाओ छत पर या फिर पार्क में। पहले तो पाँच मिनट करो अनुलोम विलोम एकदम सही तरीके से, फिर करो दस मिनट ओम का उच्चारण, या फिर आंख बंद करके सांसों पर ध्यान दो अपनी, आपकी जो सांस आ रही है जा रही है, आंखें बंद करके उस पर ध्यान दो। ये जब आप करोगे तो देखना पूरा दिन आपका दिमाग कितना रिलैक्स रहेगा। सबसे बड़ी बात, सुबह जो इंसान मेडिटेशन करता है वो थकता नहीं, पूरे दिन में वो बिल्कुल नहीं थकेगा, शारीरिक तौर पर भी और मानसिक तौर पर भी। पूरा दिन कोई भी काम कर रहे हो तो ध्यान के साथ करो। रोटी खा रहे हो तो रोटी के स्वाद पर ध्यान दो, पानी पी रहे हो तो पानी के टेस्ट पर ध्यान दो। जो कर रहे हो आपका पूरा फोकस उसी पर होना चाहिए, ध्यानपूर्वक काम करो। ये भी एक तरह से मेडिटेशन होता है, किसी काम को आप पूरे सौ परसेंट ध्यान के साथ कर रहे हो तो ये भी मेडिटेशन है। और फिर देखना आपकी नींद की quality कितनी ज़्यादा बढ़ जाएगी जब ये आप करने लग जाओगे ध्यान के साथ, ध्यानपूर्वक काम। और भाई नींद को कम करने का सबसे बेस्ट तरीका है एक ही है, मतलब अगर आप चाहते हो कि बिना अलार्म के आपकी पाँच बजे आँख खुल जाए, सुबह आप जल्दी उठ जाओ, आपकी नींद छः सात घंटे में पूरी हो जाए, छः सात घंटे सोकर भी आपके अंदर पूरा दिन एनर्जी रहे, नींद ना आए, तो इसका तरीका भाई एक ही है, ब्रह्मचर्य। ब्रह्मचर्य से ये संभव है। पहले के टाइम में योगी योद्धा चार चार पाँच पाँच घंटे में नींद पूरी कर लेते थे, पूरा दिन कार्य करते थे अपना। आज भी गुरुकुलों में ऐसे आचार्य जी हैं जो तीन दो तीन घंटे सोते हैं सिर्फ पूरा दिन में, और दो तीन घंटे में उनकी नींद पूरी हो जाती है। तो ये सब ब्रह्मचर्य से होता है। अगली वीडियो किस पे चाहिए मुझे कमेंट करें। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत, हर हर महादेव।